हेलो एवरीवाइन वेलकम टू मैं चैनल कैसे हैं आप सब उमित करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आज मैं घर और किछन से रिलेटेट बहुत ही अच्छे अच्छे टिप्स लेकर आई हूँ जो आपकी डेली लैक में बहुत काम आएंगे तो प्लीज वीडियो फ्रूट खाना पसंद नहीं करते हैं अनकानी करते हैं उन्हें बहुत ही मुश्किल से खिलाना पड़ता है लेकिन कुछ फ्रूट ऐसे होते हैं जो हम देते हैं खाने के लिए तो वो तो आप क्या कीजिए बनाना को छीलने के बाद इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लीजिए और कट करने के बाद उन्हें एक फोग वाली चमच पकरा दीजिए जिससे की वह आसानी से खा सके तो बच्चे प्यार से खा लेंगे थोड़ा इंटरेस्टिंग लगेगा इस तरह से पीसेस में हम कट कर देंगे तो और हाथ भी गंदे नहीं होंगे दूसा तरीका बता देती हूँ कि अगर हाथ पे देना है प्लेट में नहीं देने है या फिर किसी भी बावल में नहीं देना है कट करके तो हाथ पर भी आप दे सकते हैं तो इस तरह से छिलका को ह इसको हलका सा आपको क्या करना है? खोल देना है. जिसे कि एक एक पीस आसानी से बचे निकाल सके और अब हाथ पढ़ी दे दीजे और चमच पकड़ा दीजे. तूध पिक है तूध पिक दे दीजे. उमीद करती हूँ टिप्स आपको पसंद आई होगी अगला टिप्स है चूहा भगाने को लेकर आज हम एक ऐसा सॉलूशन बनाएंगे जिससे कि चूहा मिंटू में ही घर से बाहर भाग जाएंगे कई बार घर में चूहा बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और वो बहुत परिशान करते हैं सबसे ज़्यादा कपड़े बरबाद करते हैं और घर में गंदगी फैलाते हैं जिससे बहुत ही गंदी बद्बू भी आती है तो इसको भगाने के लिए हमें ले लेना है तीन चमच गेहूं का आटा आप बेसन भी ले सकते हैं तो मैं गेहूं का आटा ली हूँ और इसमें बिल्कुल थोरा सा देसी घीली हूँ देसी घी की खुश्बू बहुत ही स्ट्रोंग होती है बहुत ही दूर तक उसकी खुश्बू जाती है जिससे चुहा भागे-भागे आते हैं खाने के लिए तो इसलिए आप घी का ही इस्तमाल कीजिएगा आप ओयल नहीं रखिएगा और इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब लास्ट में हमें लेना है जो इस तरह की चकड़ी आती है जिसे मच्छर भागाने वाले कोईल बोलते है ये हर घर में मिल ही जाता है वैसे इसका इस्तमाल नहीं करना चाहिए इसको नहीं जलाना चाहिए मच्छर भागाने के लिए लेकिन चुहा भागाने में ये बहुत ज़्यादा हेल्प करती है तो आप एक भी दुकान से ला सकते हैं खुले में मिल जाती है और बिल्कुल ही छोटा सा टुकरा लेके इस तरह से हमें रख लेना है पाउडर भी बना लीजिए नहीं तो आप ऐसे भी रख देंगे तो इसका जो रियाक्शन है यह आटे में आ जाएगी और इसको खाती ही च तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यह जो हमने रखा है ना कोईल यह जो जलाते हैं मचर भगाने के लिए यह बहुत जादा नुक्षान दायक होती है तो यह जैसे ही चूह खाएगा आटा है इसमें घी है तो उसकी खुश्वुष से भागे भागे आएगा ही लेक जितना भी मर्जी हो बना लीजिए, मैं बड़े-बड़े ही बना रही हूँ और इसको घर के हर एक कोने में रखना है, जहां पर भी आपको लगता है कि चूहा ज़्यादा आती चाते है या पर जहां ज़्यादा दिखाई देती है, वहां पर एक गोलिया आपको रख देने है तो गैस सलेंटर के पास या फिर गैस स्टोप के नीचे रख दीजिए, ध्यान रखेगा कि जहां पर रोटी बनाते हैं, खाना बनाते हैं, वहां पर मत रखेगा गैसे स्टोप के नीचे रख दीजे और बच्चों की पहुंच से तो ध्यान रखिएगा कि बच्चों की पहुंच से दूर रखना है पच्चे बिल्कुल भी ना देखे नाइट में आप रखिए सुवा उठा लेजेगा क्योंकि सुवा हमें चुहा वैसे भी दिखाई नहीं बच्चे टिफिन में आलू के प्राठे ले जानी की फर्माइश कर देते हैं या फिर हमें कोई भी आलू की रेसिपी बनानी है पर आलू अभी जस्ट हमने बोईल किया है बहुत जादा गर्म है तो अब इसको हम कैसे छीले बहुत जादा दिक्कत होती है और अगर हम पानी आवी गर्म लगता है लेकिन जैसे छिलका हटाते है तो फिर आलू पकरने में नहीं बनती है दूस데 तरफ चिलका हटाने में तो इसके लिए मैं दो टिप्स बताती हूं और बहुत ही इंट्रेस्टिंग और बहुत за बड़े आलू है तो इसको दो क्रदा narणा जिए अगर इस तरह से आलू को रखना है जिदर से आपने कट किया है उसको नीचे की तरफ से रखिए और छिलका है उसको उपर की तरफ से लेना है और अब लेना है कटोडी या फिर ग्लास जो भी ठीक समझे आपको ले लीजे और हलका सप्रेस करते हुए एक से दो बार इस तरह से इसक आपको आलू को अलग से मैश करने की जुरत नहीं परती है, पूरी बनाने है, या फिर कोई भी रेसिपी बनाने है, सबसी भी बनानी है, तो आपको अलग से मैश करने की जुरत नहीं परेगी, गर्म नहीं लगेगा, टाइम की भी बज़त होगी, और फटा फट आलू के छिल के उदर जाते हैं ये बहुत ही बड़िया तरीका है मिंटो में ही धेर सारे आलू को छिल सकते हैं किलो किलो आलू को छिल सकते हैं और मैं इसलिए बिल्कुल ही श्लो आपको दिखा रही हूँ जिसे कि आपको ये ने लगे कि मैं फास्ट फास्ट ये दिखा रही हूँ आसानी नहीं हिसको छिलना बहुत ही आसान है इस तरह से छिलना और हाथ भी जलेगा नहीं साथ में बहुत की आसानी से देश सारे आलू को आप चील सकते हैं और पढ़चानी से बस सकते हैं दूसा तरीका जो है वो थोरा सब मुश्किल है इसे भी आप छिल सकते हैं लिकिन थोरा इसमें टाइम लगता है तो आप लेले फोग वाली चमच और आलू में इस तरह से चमच को लगा देना है और अब इस तरह की चिम्टी से जिसे हम रोटी पलटते हैं चिम्टी से चिलका हटा लेना है बस इसमें छिलका तो हट जाती है, हाथ नहीं चलेगी, थोरा टाइम जरूर लगता है, तो इस तरह से भी आप छिलका हटा सकते हैं, पर पहले वाला जो टिप्स है वो बहुत ही बढ़िया है और फटाफट हो जाते हैं, तो मॉनिंग के भागम भाग में बहुत ज़्यादा जल्दी रहती है, तो वो टिप्स से आप आसानी से आलू को चिल सकते हैं, और यह जो दूसरा वाला टिप्स है, इससे भी आलू चिल सकते हैं, पर यह थोरा सा टाइम चाहिए इसके लिए, तो उमीद करती हूँ आपको टिप्स पसंद आई होगी, अगला जो टिप्स है, वो हर लेडिस को काफी help मिलने वाली है। कई लेडिस हैं जो सिलाई करते हैं तो उनके लिए तो ये बहुत ज़्यादा helpful होने वाली है। आजकल हर किसी की आँख जो है जो eyesight है वो थोड़ा weak हो गया है। धागा डालना सुई में काफी difficult लगता है। और खास कर जो बहुत ही छोटी वाली सुई होती है उसमें धागा डालना काफी मुश्किल लगता है क्योंकि जो उसके space होता है वो बहुत ही कम होती है। तो उसमें धागा डालने में बहुत टाइम लग जाती है और हमें बच्चों की मदद लेनी होती है लेकिन बच्चे भी अपने मन की होते हैं जब उन्हें सरूरत हो बुलाएं तो वो नहीं आते हैं तो मैं बहुत ही बड़िया तरीका बताती हूँ जिससे कि अगली बार आप बिल्कुल ही पतली सीख लेना है क्योंकि ये जो सुई है ये बहुत ही छोटी वाली है जिससे तीरुपाई की जाती है तो वो वाली सुई है अगर बड़ी वाली सुई हो तो आप थोरी मोटी भी सीख ले सकते हैं और अब हमें इस तरह से इसको मोर लेना है भी के आकार में बनानी है तो जो एक्ष्ट्रा बचा हुए चारुकासी इसे हम कट करके हटा लेंगे बस हमें इतना ही चाहिए और अब हम टेप की मदद से जो नेल कटर है इसके ऊपर इसको हम फिक्स कर देंगे तो आपके पास जो भी टेप हो ट्रांसपरेंट हो तो वो भी ले सकते है या जो भी बस इसको अच्छे से fix कर लेना है और fix करने की बाद आप देखेंगे कुछ सेकिंड में सुई में धागा बड़ी आसानी से चली जाती है तो इसको मैं fix कर ली हूँ और अब मैं धागा डाल के आपको दिखाती हूँ तो धागा का जो ऊपर का जो शेरा होता है उसको cut क कर लेजे क्योंकि उसमें रेसे निकले रहते हैं तो थोड़ी दिक्कत होती है धागा डालने में और अब हम यह जो बनाए हैं इसको पहले सुई के पाशे में यानि कि जो उसका space होता है उसके अंदर हम पहले डालेंगे और डालने के बाद चुकि जो space होती हो बहुत ही कम ह होती है तो धागा डालने में बहुत ज़्यदा दिक्कत होती है हमें एक दम फोकस रखना होता है उसकी बाप जूद भी काफे time लग जाते है धागा डालने में लेकिन जब आप इसको डालेंगे ना क्योंकि यह तो लकडी है तो बहुत आसानी से उस space में चली जाती है और उसमें धागा डालिए तो आसानी से धागा जाएगी और पिर इसको बाहर निकाल दीजिए तो इस तरह से इसको बना कि आप रख सकते हैं और easily धागा आप डाल सकते हैं अगर सिलाई करते हैं तो आपके लिए यह काफी helpful है अगर नहीं भी करते हैं तो वैसे भी हम आते हैं मार्केट से लेकर आते हैं पर कई बर बच्चे खराब कर देते हैं या फिर घर में पैट है तो वो भी खराब कर देते हैं तो हम कितना कुशन कवर लेकर आए और घर में पुरानी या नए कपरे इस तरह से बहुत सारे होते हैं जिसका हमें कोई यूज नहीं रहता पर अगर healthy हैं, blouse की पिसेस नहीं आ रहे हैं, तो हम अलग से blouse लेते हैं, तो वो ऐसे ही परह रहता है, तो आप उसका बहुत ही बढ़िया इस्तमाल कर सकते हैं, कुशन कवर बना सकते हैं, बगैर इसको काटे हुए और बगैर सिलाई के, वो भी मिन्टों में, तो अभी मैं दो तरीका आपको बताऊंगी, दोनों ही तरीका बहुत ही best है, आपको जो भी अच्छा लगे आप बना सकते हैं, और वो भी मिन्टों में, बगैर कट किये हुए, बगैर कपरों को कट करके और सिलाई किये हुए, मिनिट भर नहीं लगता है, और आसानी से आप बना लेंग जिससे कि ये खुले नहीं, और अब ये जो दोनों कॉर्णर बचा है, इसको फिर से एक दूसरे के उपर लेकर आरा है, वीडियो को ध्यान से देखेंगे, तो आपको समझ में आ जाएगी, और कोई मुश्किल नहीं है इसे बनाना, बस आप एक बार वीडियो को ध्यान से देखिएगा, और आप देख सकते हैं, कि ये कुशन कवर बनके तियार हो गई है, तो यहाँ पर भी एक मैं सिप्टी पिन लगा दूँगे, जिससे कि ये खुलेगा नहीं, और अब आप इसे कहीं पर भी रख सकते हैं, बैड पे रख दीजे, या फिर सोफा पे, या देती हूँ, वो भी बगएर सिलाई किये हुए ही बनानी है, और बगएर कपड़े को कट किये हुए बनानी है, तो आप देख सकते हैं, यह मेरा बलाउज का पिस है, के बैर होता है न, जो सारी में मैचिंग आते हैं, बलाउज पिस, वो बहुत ही छोटा होता है, उसके बल मंदर की तरफ थोड़ा सा फोल कर देती हूं और अब दो कॉर्णर को लेके हमें गाठ बनानी है जैसे हम किसी भी चीज की गठरी बनाते हैं वैसे ही लेकिन चुकि हम इसमें कुशन रखे हैं तो यह गठरी नहीं बनेगी यह देखने में बहुत ही प्यारा लगता है तो इस तरह से हम डीजाइन सेप में दे देंगे आप चाहें तो इसको सिलाई लगा के हलका सा सिलाई लगा के अंदर की तरफ फिक्स कर सकते हैं और अब इसे कहीं पर भी आप रखिए बहुत ही प्यारा लगेगा तो चलिए मैं इसे रखके भी दिखा देती हूं यह मेरा सूज र च्抉क है और इसके उपर हम ने इस तरह से रख दिया है कितना प्यारा लग रहा है और इसे बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगी है तो आपको कैसा कमेंड करके जरूर बताई कर पाई कर ज़रूर बताई का च्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर द